जय माता दी दोस्तों, world best magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज चार दिसंबर को साल दो हज़ार इक्कीस का आखिरी सूर्य ग्रहण लग रहा है। तो इस वीडियो में आज हम आपको बताएंगे कि इस सूर्य ग्रहण की समाप्ति के बाद ऐसे कौन-कौन से काम हैं जो आपको ज़रूर करने चाहिए, ऐसे कौन से वे उपाय हैं जिन्हें आपको अवश्य करना चाहिए, जिन्हें करके आप ग्रहण के नकारात्मक प्रभाव से बच सकते हैं। इस सूर्य ग्रहण का कोई भी बुरा असर आपके आने वाले जीवन पर नहीं पड़ेगा, साथ ही इसके अच्छे परिणाम आपको अवश्य मिलेंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज चार दिसंबर का सूर्य ग्रहण सुबह दस बजकर उनसठ मिनट पर शुरू होगा, जिसकी समाप्ति दोपहर तीन बजकर सात मिनट पर हो जाएगी। तो आप ग्रहण समाप्ति के बाद यानी दोपहर तीन बजकर सात मिनट के बाद आप कुछ काम जरूर करें। आप ग्रहण समाप्ति के बाद आप गंगा जल डालकर स्नान अवश्य करें, साथ ही स्वच्छ वस्त्र धारण करें। अगर हो सके तो किसी पवित्र नदी में स्नान करना चाहिए, इससे आपको शुभ फल की प्राप्ति होगी। और ग्रहण खत्म होने के बाद अपने घर व पूजा घर को भी गंगा जल छिड़क कर शुद्ध अवश्य करें और साथ ही अपने मंदिर की साफ सफाई करें और हो सके तो भगवान के वस्त्र भी बदलें। आप चाहें तो नए वस्त्र या कोई भी धुले वस्त्र भगवान को पहनाएं। इसके बाद आप भगवान की आराधना करें। आप अपने मंदिर में धूप बत्ती का धुआं या गुग्गल या लुबान का धुआं दिखाएं। इसके बाद भगवान की पूजा अर्चना करें। आप सूर्य ग्रहण समाप्त होने के बाद आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें, साथ ही आप विष्णु सहस्त्रनाम का भी पाठ करें। दोस्तों, ग्रहण समाप्ति के बाद गायों को घास, पक्षियों को अनाज और किसी जरूरतमंद को वस्त्र दान करने से अनेक गुना पुण्य फल की प्राप्ति होती है। आप ग्रहण समाप्ति के बाद दान अवश्य करें। और बात करें गर्भवती महिलाओं की, तो गर्भवती महिलाओं को सामान्य लोगों की तुलना में खास सावधानी रखने की सलाह दी जाती है। इसलिए ग्रहण समाप्ति के बाद उन्हें भी कुछ आवश्यक कार्य जरूर करने चाहिए, जैसे उन्हें भी ग्रहण खत्म होने के बाद गंगा जल डालकर स्नान अवश्य करना चाहिए। इसके साथ ही आप ग्रहण समाप्ति के बाद अपने घर को झाड़ू पोछा जरूर करें। आप पोछे वाले पानी में थोड़ा सा नींबू या नमक डालकर पोछा लगा लें, इससे घर की नकारात्मकता भी दूर हो जाएगी। इसके साथ ही आप अपने बेडरूम की बेडशीट भी चेंज कर लें ताकि आपके घर में पॉजिटिविटी बनी रहे।
और गर्भवती महिला को चाहिए कि ग्रहण समाप्ति के बाद वे अपनी नज़र भी जरूर उतार लें। इससे ग्रहण का कोई भी बुरा असर आप पर या आपके होने वाले शिशु पर नहीं पड़ेगा। और आप ग्रहण समाप्ति के बाद थोड़ा सा गंगा जल भी पी लें, इससे भी आपका शिशु एकदम सुरक्षित रहेगा। दोस्तों, ग्रहण समाप्ति के बाद दान का विशेष महत्व होता है। इससे आपको कई गुना लाभ मिलता है। आपको जो चीज़ दान करनी हो वह ग्रहण से पहले ही निकाल लें तो अच्छा रहेगा, और यदि ग्रहण के बाद भी निकाली है तो कोई बात नहीं, लेकिन दान जरूर करें। आप किसी ज़रूरतमंद को अपनी इच्छा के अनुसार दान करें। आप सूर्य ग्रहण समाप्त होने के बाद लाल वस्त्र, लाल फल, तांबा, गेहूं, गुड़ या पैसों का दान करें। इससे आपको लाभ मिलेगा। ध्यान रखें दोस्तों कि ग्रहण समाप्ति के बाद पका हुआ खाना या कटी हुई सब्जी या फल का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। साथ ही आप पानी भी फ्रेश भर लें। ग्रहण के पहले भरा हुआ पानी इस्तेमाल ना करें। आप ताज़ा पानी भरें और उसी का इस्तेमाल करें। दोस्तों, सूर्य ग्रहण के बाद पीपल के पेड़ की पूजा करना भी बेहद शुभ रहता है। इससे घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। आप एक लोटा जल में तिल और गुड़ मिलाकर पीपल की जड़ को सींचें। इससे बेहद ही शुभ फल आपको मिलेगा। इसके अलावा सूर्य ग्रहण के समय किसी जरूरतमंद व्यक्ति को चमड़े के काले या भूरे जूते दान करें। घर में बहुत ही अधिक जूते चप्पल भी परेशानी का कारण बनते हैं, इसलिए उन्हें दान कर देना चाहिए। इसके अलावा वातावरण की शुद्धता के लिए आप सूर्य ग्रहण समाप्त होने के बाद शाम को अपने पूरे घर में लोबान या गुग्गल का धुआं जरूर करें। ऐसा करने से आपके घर में ग्रहण से पैदा होने वाले अशुभ प्रभाव एकदम दूर हो जाएंगे। ये काम आप ग्रहण समाप्ति के बाद जरूर कर लें। इससे किसी भी तरह की निगेटिविटी आप पर या आपके घर पर नहीं रहेगी और आपके लिए ग्रहण शुभ फल प्रदान करने वाला रहेगा। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें। और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।